नमस्ते मैं हूँ सुदीपता मसाला चाह पर आपका स्वागत करती हूँ सामाने से एक लंबे अंतराल के बाद आज मैं एक वीडियो लेकर आ रही हूँ और इसकी वज़ा आप सब जानते हैं मैं दिल से शुक्र गुजार हूँ आप सब की जिन्होंने मुझे इतनी शुपकामनाय दी इतने प्यारे प्यारे कोमेंट्स किये आपका प्यार आपका जो विश्वास था मेरे प्रती कि मैं जल्दी से वीडियो लेकर आऊंगी मैं सच कह रही हूँ मैं कितनी खुश हुई मुझे कितना अच्छा लगा इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है शायद मेरे चेहरे के मुस्कुराहत मेरी हसी मेरी भावनाय व्यक्त कर सके सच कहूं तो इस वीडियो में मुझे शायद और वक्त लग जाता और लंबा समय लेती मैं लेकिन वो आप सब का प्यार था वो आप सब का इंतजार ही था जो आपके शब्दों में कॉमेंट्स में मुझे जहलक रहा था मैं यहां आते ही मतलब शादी के बाद मैं यहां पर ग्वालियर शिफ्ट हो गई हूँ पनारस में नहीं हूँ मैंने अगले ही दिन एक किताब उठा ली मेरी व्यस्तता तो मुझे से यह कहती थी कि मैं कोई हलके फलकी से किताब उठाऊं और एक छोटा सा वीडियो बना दू लेकिन जरूरी था मुझे खुद में वापस आने के लिए क्योंकि पहली बार मैंने इतना लंबा समय बिना किताबों के गुजारा है कि मैं एक ऐसी किताब उठाऊं जो मेरा पुरा वक्त ले सके और जो मेरे वक्त का सबसे अच्छा उपियोग साबित हो सके तो मैंने उठाई अरुंदती रॉय की लिखी The God of Small Things का हिंदी अनुवाद मामुली चीजों का देवता राजकमल पेपर बैक से प्रकाशित हुई है हिंदी अनुवाद किया है निलाभ अश्क ने 1997 यानि कि 1997 में बुकर पुरसकार से इसे सम्मानित किया गया किताब का बहुत परिचे देने की मुझे जरूरत नहीं है ये मैं जानती हूँ ये उन किताबों में शामिल है जो बहुत शर्चित रही है और जिसे हर इंसान एक बार जरूर पढ़ना चाता है कम से कम इसलिए तो जरूर ही कि वो ये कह सके कि उसने The God of Small Things पढ़ी है लेकिन हां अगर आप ये सोचकर कोई किताब उठाते है कि आपके कह सके कि मैंने पढ़ी है तो उस किताब का अंतक्सर इन बातों से होता है कि ठीक थी, मज़ा नहीं आया, थोड़ी मुश्किल थी और जो सबसे जादा मुझे पर्सनली फीडबैक लोग देते है कि सुधी तुम इतनी भारी भरकम किताबे कैसे पढ़ लेती हो कुछ अलकी बुलके से किताब बताओ ना हमारे लिए तो मैं उन सबसे ये कहना चाहती हूँ कि ऐसा सरफ एक वज़े से होता है कि हमें पता नहीं होता कि इन किताबों को कैसे पढ़ना है उसे पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए उन किताबों को बरतने का तरीका उनसे डील करने का तरीका क्या होना चाहिए तो आज का ये जो वीडियो मैं लेकर आई हूँ The God of Small Things के लिए मामली चीजों का देवता के बारे में उसकी समिक्षा करने की तो मैंने कोशिश की ही है साथ ही मैंने कोशिश की है कि ये वीडियो उन सब के लिए एक मार्कदर्शक साबित हो जो The God of Small Things को पढ़ने का प्लान कर रहे हैं अगर वो किताब शुरू करने से पहले ये वीडियो देख लेते हैं तो उन्हें उसकी ताब को पढ़ने उसे समझने और उसका आनंद लेने में मदद मिल सके The God of Small Things मामली चीजों का देवता ये केरल के एक मल्याली परिवार की प्रिष्ट भूमी पर लिखा गया उपन्यास है जिनके पूरवज प्राम्हन से इसाई धर्म में परिवर्तित हो चुके हैं परिवार में अमू अपने दो जुड़वा बच्चो एस्ता और राहेल के साथ है अमू का भाई चाको है जिसकी पूरूपत्नी मार्गरेट को चम्मा अपनी बेटी सोफी मोल के साथ कुछ वक्त बिताने उस परिवार में आई हुई है अमू की बेहन बेबी को चम्मा है उनके माता पिता, मामा ची और पापा ची है यानि एक संपूर्ट सा दिखता हुआ लेकिन विखंडित परिवार है अमू ने सबके मर्जी के बिना अपनी पसंद से शादी की है और शादी के विफल हो जाने के बाद अपने जुड़वा बच्चों के साथ माई के वापस लोटाई है जहां उसकी कोई इज़द नहीं है चाको की पतनी उससे तलाक ले चुकी है लेकिन अपनी एक दुरगटना के असर से उबरने के लिए थोड़ा वक्त बिताने चाको के पास वापस आई है बेबी को चम्मा अपने एक एक तरफा प्रेम के असफल हो जाने के बाद ताउम्र और विवाहित रहने का फैसला लेती है अपने जिन्दगी के अधूरे पन को दूसरों के जिन्दगी में मुश्किले पैदा कर पूरी करती हुई ममा ची का अचार और मुरब्य बनाने का कार खाना है लेकिन उनकी आत्म निर्भरता से औस सम्मानित महसूस करता उनका पती यानि पपाची है जो बात बात पर अपनी पत्नी पर हाथ उठा कर ही अपने पौरुष को संतुष्ट रख पाते हैं कहान की जो बुनावट है वो कुछ इस तरह से की गई है कि पढ़ते वक्त शुरुवात में कहीं भी कुछ भी असवभाविक या कुछ भी असवज घटित होता मैसूस नहीं होता सब कुछ उतना ही सहज स्विकार है लगता है जितना हमारे समाजक नियम कानून हमें लगते हैं प्रेम करने के लिए बनाए गए नियम, स्त्री और पुरुष के लिए बनाए गए अलग अलग नियम इन नियमों को बरकरार रखने वाले नियम ये नियम जो मनुश्य की मूल प्रकृति के विरुद्ध होने के बावजूद उसके द्वारा सहजी स्विकार कर लिये जाते हैं इनकी भयावहता का अंदाजा आपको तब होता है जब वो पन्यास में धीरे धीरे प्रवेश करता है वो पन्यास का नायक वेलुता वेलुता जाती से परवन है जिसे आप दलिद भी कह सकते हैं तेकिन अपने स्वभाव और व्यक्तित्व से बिल्कुल नहीं वेलुता की आखों में खीनता का भाव नहीं बलकि एक गर्व दब दपाता है वो नजरे उठा कर आपसे बाते कर सकता है वेलुता हर काम में निपुड है ममाची के घर से लेकर उनके कार खाने तक बागबानी से लेकर मशीन के छोटे-छोटे कल पूर्जों तक हर समस्या का समाधान वेलुता के पास है छोटी से छोटी समस्या जो कभी भी बड़ी समस्या में तबदील हो सकती है वेलुता उसका आसानी से समाधान कर देता है वेलुता हानी का देवता है मामुली चीजों का देवता अपनी स्वस्थ और आधुनिक सोच का परिचे देते हुए ममाची वेलुता को अपने घर में आने और वहाँ उसे सच्छन्द विचरने की पूरी छूट देती है। इसे कहानी में एक वीभत समोड की शुरुवात होती है। इसका मूल कथानक समझने में थोड़ी मुश्कले पैदा करें। आपको थोड़ा वक्त लगे। यहां मेरी सलह आपको यही है कि एक एक लाइन का अर्थ निकालने की बजाए अगर आप एक एक अध्याय में छिपित रासदी समझने की कोशिश करेंगे, उसका मूल भाव पकड़ने की कोशिश करेंगे तो आपको मदद मिलेगी। इस उपन्यास को राहेल और एस्ता दो जुड़वा भाई बहनों की नजर से देखने की कोशिश की गई है और यह इसकी सबसे बड़ी खास बात है क्योंकि तब आप उपन्यास को एक बच्चे की नजर से देख पाते हैं। किया गया, यह अनुवाद इतना सुंदर है कि इससे अच्छा, इससे खुबसूरत क्या ही हो सकता था। छोटी-छोटी समस्य आए, मामली चीजे, मामली घटना आए, किस तरह एक तरासत पूर आख्या में बदल सकती हैं, जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो यह किताब आपके लिए है। अगर किताब खरीदना चाहते हैं, तो description box में मैंने link दी है, affiliate link वहां से जरूर order कीजेगा, इसे एक छोटा सा सहयोग आप मुझे भी करते हैं, एक और request आप से करोगी, कि अगर आपने किताब पढ़ लिया, तो यह कैसी लगी आपको, यह मुझे जरूर comment box में बतायेगा, अ प्रीज वापस आपके एक बार मुझे comment box में जरूर बतायेगा, कि मेरे वीडियो से आपको किताब पढ़ने में कोई मदद मिली या नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, अभी के लिए बस इतना ही कहोंगी, कि अगले वीडियो का इंतजार कीजे, जल्दी ही लेकर आ आपे वड़ते रहेगा, बाबाई